हेलो मेरा नाम दलबीर है और मेरे इस यूटूब चैनल में आपका स्वागत है मेरे इस यूटूब चैनल का नाम इंडियन टेक्निकल फार्मिंग है आज मैं आपको सर्षोगी पॉइनर 45-46 वराइटी के बारे में बताऊंगा मैंने यह वराइटी एक नुम्बर को लगाई थी चलो चलिए स्टार्ट करते हैं यह पॉइनर गी 45-46 वराइटी है जो कि मैंने एक नुम्बर को लगाई थी मार्केट में सर्षों की बहुत सी वराइटियां उपलब्द है जैसे पॉइनर 45-46, पॉइनर 45-42, पॉइनर 45-42, और 30 और भी बहुत वराइटियां उपलब्द है लेकिन यह वराइटी पॉइनर 45-46 है जो कि आप देख सकते हो सबसे पहले हम इसमें एक खेट का सुनाव करते हैं उसके बाद हम उस खेट की मिट्टी की जांस करवाते हैं जिसे हम स्वाइल हेल्थ कार्ड या मर्द्य स्वास्त्य कार्ड भीग कहते हैं जिससे हमें यह पता चल जाता है कि मिट्टी में किन किन पोशक्तत्तों की कमी है उसी के नुगुप हम खादगा परियोग कर सकते हैं। अगर हम गॉब्बर की खादगा इस्तेमाल करते हैं, तो एक अंकड के लिए 6–8 रॉली परियापता रहता है। अगर हम रसाइनिक खादगा इस्तेमाल करते हैं, सरसूं के खेथ के लिए 50 किलो डिपी दस किलो सुपर 20 किलो पोटास प्रियापत रहता है आप खात का जुनाओ अपनी मिट्टे की जांच की उनुसा भी कर सकते हैं उसके बाद मैंने खेट की चाहिए कर दी थी जमेन के बत्तर आते ही उसे टेक्टर की साइटा से जुताई कर उसको कल्टिविटर साइटा से समतर कर दिया उसके बाद बीज का चैन मैंने यहां पॉइनर की 45 और 46 प्राइट्टे का बीज का चुनाओ किया था पॉइनर का उपचार अगर आप पॉइनर ,長 55-26 प्रे इक उपचार कर्ते हो तो बेतर रहता है मैंने इस प्लैंर 45-26 प्राइट राइजोबियम कल्चर से कि उपचार किया था इसके उपचार करने से वीज का उंक्रॉन 250 लगबग हो जाता है आप बीज वाख खाद की बुआई एक साथ कर सकते हो फॉइनेर पंतारिस है च्छारिस का बीज एक अंकट के लिए एक किलो प्रियापत रहता है इसमें बीज की बुआई खाद की बुआई दोनों मशीन की साथा से एक साथ कर सकते हैं विज़ाई के बाद आप इसमें पेंडा में लिध्यान यानि पेली दोई का पिडियो कर सकते हैं जो की करफत्वार की रोक थाम के लिए क्या जबता है तीस से पंतारिस दिन बाद इसके आपको पहली सिचाई कर देनी है इस चाई के समय मैंने इसमें 50 किलो यूरिया पर अंकट डाला था उसकी दूसरी स्चाई के भी मैंने इसकी एक महिने के बाद फिर कर दी थी उसमें 50 किलो यूरिया फिर डाला था इस वराइटे में किस भी परकार का कोई सपरेनी की या गया है प्वाइनेर 45-46 वराइटी की कुछ विशेश्थाइं हैं जैसे प्वाइनेर 45-46 वराइटी का जो पुद्धा हता है उसके लंबाई अन्य वराइटियों की मुकाबले कम होती है लेकिन दूसरा इसका फाइदा यह है कि इसमें पुटाव शुरू से हो जाता है और अंतक सकता है जिसका पैदावार पर पूरा सर्फ पूरा यह सर पड़ता है। ज्से पैदावार जर्दा होती है क्योंकि इसमें शुरू से ही पुटाव हो जाता है जिसे पहलीया जाधा बंगती है और समय में वर्द्ध होती है प्वाइन्य पंतारीश चारिशंकि यह सब शी रok य देते हैं इसका किसानों को पूरा लाप मिलता है अगर आपको यह यूडियो पसंद आए तो आप इस वीडियो को लाइक सब्सक्राइब कमेट जरूर कर देना धन्यवाद